हमाई सर्थ क्या अल्ला टाइम टाइम पर नई नई बाते कहता है या पुराने टाइम में जो कुछ कह दिया गया है वही सच है या आगे फ्यूचर में कुछ और नई नई बाते भी कहेगा बाई साब का अच्छा सवाल था कि किसी को दो राईन है कि अल्ला एक है भगवान एक है सब मानते कैसे उसी की इबादत करना चाहिए लेकिन हर मख़ब अपनी कल्चर अपनी संस्क्रिति को देखके स्टाइल बदलता है तो अल्ला ताला जो पहले के चुका वो अभी भी से में के टाइम टाइम पे बदलता है भाईसाब का सवाल अच्छा है लेकिन ये कहना चाता हूँ जवाब देने के पहले भाईसाब ने का के सब मानते के अल्ला एक है ये मैं नहीं मानता हूँ के सब मानते मैं नहीं मानता हूँ कि सब मानते ये ये मेरा मेरा फील्ड है ये मेरा फन है गैर मुस्लिम से बात करना मैं ये नहीं मानता हूँ कि हर गैर मुस्लिम मानते अल्ला एक है कि भगवान एक है कई लोग भगवान में मानते ही नहीं नास्तिक केते हैं और जो लोग कहते हैं भगवान में मांते हैं हर कोई एक में नहीं मांता, कितने लोग तीन में मांते हैं कि जिरो सब कुछ भगवान मांते हैं। तो पहले आपके जो सवाल का जो पहला दा हरे निसान मानता है भगवाने के उसे मैं मुत्थफ़क नहीं हूँ दूसरे चीज के सब एकी भगवान, एकी ईश्वर को पूशते हैं, कि इबाधत करते, यह भी मैं नहीं मानता हूँ पूचेंगे, जा रहे पूझरे, बुद्क को पूझरें। कभी इसको पुछते कभी उसको पुछते तो ये आप अगर धरम के किताब पढ़ेंगे बाइबल पढ़ो वेद पढ़ो ये सब इसकी मुमानियत है ये हराम है कि किसी और को पूछना इसके बावजूद धरम के मानने वाले अकसर दूसरी चीज़ को पूछते जो बिल्कुल बेनकुम आपस में उस चीज़ प्याओ जो हम और आप में यकसा है सबसे पहली बात है अल्ला ना अबदा इल्ल्ला कि हम एक ही इशोर एक ही बगवान की अबादत करें एक ही बगवान में मानना काफी नहीं मानने के इलावा उसी की अबादत करना और किसी की नहीं आपका हैं सवाल कि हर मजभ एक ही बगवान कहता है यह बिल्कुल सही है और अपने तह्जीब के इसाब से बदलते रहता है यह कहना गलत है और अलला ताला कितने बार बगवान यह कह सकते है कि टाइम जाने के वज़े से किताबे बदलती गई अल्ला का जो पैगाम है बेसिक पैगाम वो नहीं है वो बदलता नहीं कि अल्लाइक है एक इश्वर की इबादत कर नहीं उसके कुछ चीजे उपरी चीजे शायद बदले मिस्या कि तो पर किस तरीके से अबादत करना हम जिस तरीके से सला पढ़ते है वो चौदा सो साल पहले मुहम्मद चल्लाव सल्लम पेगंबर के जरी नादिल हुआ लेकिन जो मेन है कि एक एश्वर है एक एश्वर की अबादत करना चाहिए वो कभी भी नहीं बदलेंगा लेकिन टाइम जाने के वज़े से जो मजभी किताबें लोग बदलते गए अल्लाद अल्लाव फर्माते है कुरान में सुर बक्रा में सुरा नमर दो आयत नमर 89 इसके मानी है कि लानत वो लोग पे जो लोग किताब अपने हाथ से लिखते है और कहते हैं अल्लाव के तरफ से है लानत थे उनके उपर जो खमाते है और लानत थे उनके हाथ के उपर तो अल्लाव तल्लाव फर्माते है किताबे बदली गई है तो जितने मजभी किताबे है आज की तारिक में सारी कुरान मजीद को छोड़के विल्यम मौर एक किटिक है इसलाम के खिलाफ किता है बहुत शिद्द से इसलाम के खिलाफ है उनने लिखी थी दोसो साल पहले कि ये शाहिद एक ही मधभी किताब है जो पूरी पाख है बारासो साल तक के वही कुरान तो एक ही किताब जो महफूज है क्यों अल्ला सुभानाओ ताला कहते है कुरान में सुरह हिजर में सुरह नम्र पंदरा आयत नम्र नौ में कि मैंने कुरान नाजल किया है अब मैं इसकी इसकी इफादत करूँगा जितने पहले किताबे आये वो वक्त के हिसाब से बदर दिये और अल्ला सुभानाओ ताला ने उसे महफूज रखने की जरुज समझा ही नहीं क्यों? क्यूंके जितने पैगंबर मुहम्मद सुर्ण के पहले है ये वो पैगंबर शर्क अपनी कौम के लिए ये और कुछ वक्त के लिए था के आमद तक नहीं इसे अलेसे सलम जिए तेbelी कोम nos लगवरान के लिए जितने पैगंबर आये अपनी कौम के लिए उत्धाएए और कुछ महदुद बxt के लिए है एक कौम के लिए है लेकिन मुम्मत सल्लाव सल्मा अखरी पैगंबर सिर्फ मुस्लिम या सिर्फ अर्बों के लिए है सारी इंसानित के लिए है और जो कलाम उनके देरे नाजिल हुआ अल्ला समाथ कुरान वो सिर्फ मुस्लिम के लिए नहीं और सिफ उस वक्त के लिए वो सारे इनसानियत के लिए ओताख ऐमे तक है तो क्योंके ये किताब महफूँज रखने वाली किताब है ये किताब कभी नहीं बद्लेंगी ये आखरी है और आला ताला अला अमारते है इसके बाद कुछ चीज नहीं नहीं आएंगी और कुछ चीज निकारी नहीं जा सकती तो पहले जितने किताबे आए जितने नाजिल हुए अल्ला ताला के वो बदलते गए क्योंकि उसे महफूज रखने की जरुवत थी नहीं क्योंकि वो पैगाम पूरा मुकम्मिल पैगाम ताक क्यामत तक था ही नहीं लेकिन आखरी पैगामर मुहम्मद चौदा सो साल पहले है उनका जो पैगाम है और जो किताब नाजिल की गए खुरान वो ताक क्यामत तक होने वाली थी इसी लिए उसे महफूज रखा गया है तो अल्ला सुभानाओ ताला ने 1400 साल पहले समझे के ये वक्त ही सही है कि इंसानियत उस धरजे पे पहुच गई कि वो पुरान को समझ सके आप मुझे पूचेंगे कि पहले क्यों नाजिल किया 14,000 साल पहले क्यों किया 10,000 साल पहले क्यों ने किया तो मैं कहूँगा कि अल्ला ताला हमारा खालिक है वो जानता है कि इंसान कब किछी समझ सके मिसाल तो मेरा बेटा कहेंगा कि मुझे डॉक्टर बनने का डारेक्ट मेडिकल कॉले में दालो मैं बहुँगा पहले बेटेंट करो स्कूल जाओ, फिर कॉलेज जाओ, फिर मेडिकल कॉलेज जाओ तो उसी तरीके जा अल्ला सुभान अवतार हमारे खालिक है वो जानते थे कि ये 14,000 साल पहले इंसान इस धरजे पे पहुचे कि वो खुरान को समझ सके और उनने नाजिल किया और अभी ये आखरी किताब है इसके बाद कोई भी नया पेगंबर नहीं आएंगा इसके बाद कोई कहता है कि मुझे अल्ला ताला से वही आती है, उसको साइकेटरिस की जरवत है, साइकेटरिस लिमाक की बिमारी है